हेलो दोस्तों, आज बनाने जा रहा हूँ मैं Pahadi dal tadka और इसमें मैंने ऑयल तेल डाल रखा है और इसमें लाल मिर्च डाल दी और इसको अच्छे से भून देंगे। तो दोस्तों ये रेसिपी है पहाड़ की, पहाड़ी स्टाइल में और आप देख सकते हैं ड्राई रेड चिल्ली यहाँ पे अच्छी सी भुन गई है हमारी लाल मिर्च। अब इसमें ऐड करेंगे हम कटा हुआ बारीक प्याज और आप देख सकते हैं प्याज हमने ऐड कर दिया है। तो दोस्तों प्याज हमारा अच्छे से ब्राउन करना पड़ेगा, तब जाके हमारे दाल तड़के में अच्छा सा फ्लेवर आएगा। तो दोस्तों आप देख सकते हैं और ये रही दाल, दाल हमारी एकदम से गल चुकी है अच्छे से। तो दोस्तों इसमें हम ऐड करेंगे टमाटर, आप देख सकते हैं, और टमाटर को भी अच्छे से गला देंगे और इसमें हल्का सा नमक डालेंगे जिससे कि हमारा टमाटर अच्छे से गल जाए। तो दोस्तों टमाटर भी हमारा अच्छे से गल गया है। अब इसमें ऐड करेंगे हम कटा हुआ एक पीस आलू, बारीक कटा हुआ, आप देख सकते हैं। इससे क्या होगा कि हमारी दाल में अच्छे से टेस्ट बढ़ जाएगा। तो दोस्तों आलू हमारा गल गया है। अब इसमें डालेंगे हम सिलबट्टे से पिसा हुआ मिर्च मसाले। इसमें सारे मिक्स मसाले हैं, आप देख सकते हैं दोस्तों। इस मसाले का आ, हमारे पहाड़ में अलग ही टेस्ट होता है, आप देख सकते हैं दोस्तों। और थोड़ा सा हल्का हो डालेंगे और इसको अच्छे से भून देंगे। इसमें थोड़ा पानी ऐड किया। तो दोस्तों ग्रेवी अच्छी सी पक रही है। अब इसको थोड़ा सा हम ऐसे ही छोड़ देंगे और ग्रेवी हमारी तैयार हो चुकी है। अब इसमें ऐड करेंगे हम दाल। तो दोस्तों ये अरहर की दाल है और इसमें चने की दाल है। आप देख सकते हैं दोस्तों कितना अच्छा कलर आया है दाल का और टेस्ट भी लाजवाब। तो दोस्तों वैसे आप dal tadka में पनीर अगर डाल सकते हैं तो डाल सकते हैं और नहीं डालना चाहते तो मत डालो, पर लेकिन अगर डाल देते हैं तो दाल का और भी ज़्यादा जायका बढ़ जाएगा। तो मैं इसमें छोटे छोटे क्यूब करके पनीर को ऐड कर दूंगा दाल में। तो आप देख सकते हैं दोस्तों, अभी तो खैर मैं पनीर काट ही रहा हूँ। तो दोस्तों आप देख सकते हैं पनीर को छोटे छोटे क्यूब में काट दूंगा।
तो आप देख सकते हैं दोस्तों, और ये पनीर कट गया है। अब इसको मैं एक प्लेट में डाल दूँगा। और पनीर को तभी डालना है जब हमारी दाल बिल्कुल से तैयार हो जाएगी। तो जैसे मेरी दाल तैयार, इसमें थोड़ा नमक डालूँगा। और नमक डालने के बाद इसको अच्छे से मिला देंगे। और आप देख सकते हैं दोस्तों, Dal tadka हमारी तैयार है। अब इसमें ऐड करेंगे हम पनीर। पनीर डालने के बाद दोस्तों पहाड़ी दाल तड़के का कुछ अलग ही स्वाद आ जाएगा। तो दोस्तों, कैसी लगी वीडियो, लाइक, कमेंट और शेयर ज़रूर करना।